नमस्कार आप देख रहे हैं फल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका और उनकी बेटी नियासा जूस सेंटर कम सलून से निकलते दिखाई दिये मा बेटी का ये अंदास काफी निराला नजर आया गौर करे तो ये दोनों ही एक दूसरे को कॉंट्रास्ट कर रहे हैं जा एक तरफ बेटी नियासा ने सफेद रंग के कपड़े पहने हैं तो वही काजोल All in Black अफ़तार फ्लॉंट कर रही है अब जानते ही हैं कि तस्वीरों का खिचवाना हर सेलिब्रिटी और स्टार केट को काफी पसंद आता है पर लगता है नियासा कोई अंदास बिलकुल भी पसंद नहीं है क्योंकि इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरह से लाइमलाइट से बचने की कोशिश करती नजराईर काजोल की बेटी नियासा फिलाल नियासा की उम्र काफी कम है शायद यही वज़े है जिसके चलते वो लाइमलाइट से दूरी बना रही है यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि नियासा फिलू इंडस्ट्री का हिस्ता बनेंगी या फिर नहीं लेकिन फिर भी जब जब मिलता है मीडिया के कैमरों को मौका वो हमेशा आजे और काजोल की बेटी नियासा को कैमरा में कैद कर ही लेते है नियासा को कई बार एरपोर्ट पर स्पोर्ट किया जा चुका है इतना ही नहीं पिछले दुनों अजदेवगन के पिता वीरू देवगन का निधन हो गया था और इस खबर के बाद भी न्यासा को सलून के बाहर स्पोर्ट किया गया था जिसके बाद न्यासा को सोशल मीडिया पर फैंस ने काफी ट्रोल भी किया हलाकि बाद में न्यासा देवगन अपने दादू यानि की वीरू देवगन के चौथा सेरेमनी में काफी भावुक दिखाई दी थी और तो और काजोल भी ससुर के अचानक निधन की खबर सुनकर काफी परिशान हो गई थी उन पर भी मानों दुखों का पहाड तूट पड़ा था वही बीती दुनों काजोल अपने पती अजेब बेटे योग और बेटी न्यासा के साथ वेकेशन्स के लिए निकल गई थी जहां से देवगन फामली की कई मस्ती भरी दस्वीरे भी सोशल मीडिया पर बारल हुई और अब भीती रात काजोल और उनकी बेटी न्यासा को सलून के बाहर देखा गया जहां पर ये दोनों काफी अच्छी लग रही थी पर आल आपको कैसा लगा इन दोनों का ये लुक कमेंट बॉक्स में ज़रू बताएं इस वीडियो में इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना पूलिएगा